ये चूंकि महानगर है, दिल्ली जो है देश की राजधानी है, लॉ है, लॉ ये कहता है कि किसी भी व्यक्ति के मैरिज का रजिस्ट्रेशन तीन आधार पे हो सकता है।
हम्म हम्म। हम्म।
तीन आधार क्या है?
सो नमस्कार दर्शकों, एक बार से फिर से मैं आपका स्वागत करता हूं हमारे lead India lawassociates के इस सीरीज़ में जिसका नाम है I and you, और हमारे सामने बैठे हैं एडवोकेट Subhash Singh सर।
जी।
एक बार आप मेरा परिचय दीजिए, <laughs> मैं अपना परिचय दीजिए।
मेरे साथ हैं विपुल सिंह रघुवंशी, जो पूछेंगे आपके बिहाफ पे क्वेश्चन पूछेंगे। आइए आप पूछिए जो भी आपके प्रश्न हैं। आज का टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग है कि दिल्ली, Mumbai और गाजियाबाद में शादी क्यों होती है, प्लेस ऑफ मैरिज का क्या लफड़ा है, सब कुछ आपको बताएंगे इसमें।
लेकिन आज का टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी दर्शकों को बहुत-बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं जिन्होंने हमारी लास्ट वीडियो को इतना अच्छा रिस्पांस दिया और कमेंट्स देख के ही मुझे फील हुआ कि सच्ची में वो वीडियो का
हम्म। हम्म, हम्म। नहीं, वाकई वाकई दर्शकों का प्यार जो है वो लगातार बना हुआ है और जिस तरीके से आप उनके प्रश्नों को उठा रहे हैं वाकई लाजवाब है।
हम्म, हम्म। चलिए सर, बने रहे ऐसे ही आगे।
जी।
अब सर, जैसे कि मैंने प्रॉमिस किया था कि इस वीडियो में मैं मुद्दा उठाऊंगा कि दिल्ली, गाजियाबाद और Mumbai में ही एक दिन का प्रोसेस क्यों है, इसके अलावा बाकी जगहों पे क्यों नहीं है।
हम्म। ठीक है।
तो थोड़ा सा आप थोड़ा सा एक इंट्रोडक्शन दीजिए कि ये तीन जो सिटीज़ हैं इनके अलावा और जगह क्यों नहीं हो सकती शादी?
हम्म। देखिए, सबसे पहला चीज़ तो ये तीन सिटीज़ का मतलब हो गया तीन स्टेट।
ओके।
दिल्ली का मतलब दिल्ली सरकार के लॉज लागू होते हैं, गाजियाबाद यानी यूपी सरकार के लॉज लागू होते हैं, महाराष्ट्र, Mumbai यानी महाराष्ट्र गवर्नमेंट का लॉज लागू होता है।
ओके। लॉज लगा, ओके।
ठीक है, तो अब तीन स्टेट में अलग-अलग लॉज हैं और ये चूँकि महानगर है, दिल्ली जो है देश की राजधानी है, Mumbai जो है बिजनेस कैपिटल बोला जाता है और गाजियाबाद भी जो है सो अपने आप में बहुत ही ग्लैमरस जगह है, चूँकि वो दिल्ली से जो है जुड़ा हुआ है।
हम्म, हम्म। जुड़ा हुआ है।
तो इस वजह से यहाँ पे जो प्रोसेस है वो स्मूथ है। यही लॉज पूरे यूपी में, दिल्ली में और Mumbai महाराष्ट्र में लागू है, लेकिन Mumbai के अलावा दूसरे प्लेसेस में ये उतना स्मूथली नहीं हो पाता।
हम्म, हम्म।
गाजियाबाद के अलावा बनारस और इलाहाबाद में इतना स्मूथली नहीं हो पाता। इसके बारे में डिटेल में आएंगे, लेकिन एक दिन में हो जाता है, ये श्योरिटी है।
और इसके अलावा कौन-कौन सी ऐसी सिटीज़ हैं जहाँ पे एक दिन में होने के चांसेस ज़्यादा हैं?
देखिए, ऐसा है, जो दूसरी सिटीज़ हैं उन सारे सिटीज़ के अंदर, जैसे आप यूपी में तो पूरे यूपी में एक ही लॉ लागू हुआ है, तो वहाँ पर भी जो है प्लेस ऑफ मैरिज के बेसिस पे मैरिज हो जाता है।
हाँ। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
पहले दर्शकों को मैं एक चीज़ ज़रूर बता दूं, प्लेस ऑफ मैरिज का मतलब क्या है।
हम्म, हम्म। हम्म,
जो लॉ है, लॉ ये कहता है कि किसी भी व्यक्ति के मैरिज का रजिस्ट्रेशन तीन आधार पे हो सकता है।
हम्म।
तीन आधार क्या है? पहला कि लड़का कहाँ रहता है, यानी ब्राइड ग्रूम कहाँ रहता है, दूसरा ब्राइड कहाँ रहती है, और तीसरा उन दोनों की मैरिज कहाँ हुई है।
हम्म। ओके।
तो इससे ज्यूरिसडिक्शन डिसाइड किया जाता है।
हम्म, हम्म।
जो शादियां दिल्ली में या गाजियाबाद में या महाराष्ट्र में होती है वो इसी आधार पे होती है कि उनका, उनकी जो शादी हुई है वो उस प्लेस पे हुई है।
तो जुरिस्डिक्शन बन जाता है और उसके बाद से रजिस्ट्रेशन हो जाता है।
तो दिल्ली, गाजियाबाद और Mumbai में कौन कौन लोग किस किस राज्य से आके शादी कर सकते हैं प्लेस ऑफ मैरिज के बिहाफ पे?
मैं आपको बताता हूँ, गाजियाबाद में अगर कपल में से कोई एक, क्या हुआ था कि ऐसा होने लगा था कि बहुत सारे लोग गाजियाबाद में आने लगे थे, तो यूपी गवर्नमेंट जो वहाँ की लोकल एडमिनिस्ट्रेशन जो डीएम थे उन्होंने एक ऑर्डर पास किया और उन्होंने बोला कि भाई हम शादी रजिस्टर करेंगे, लेकिन दोनों में से, कपल में से कोई एक यूपी का रहने वाला होगा, यूपी में कहीं का भी रहने वाला होगा, तो उसके मैरिज को हम गाजियाबाद से रजिस्टर्ड करेंगे।
हम्म हम्म। हम्म।
जिसकी वजह से वहाँ पे ये रूल लागू हो गया कि कपल में से कोई एक जो होना चाहिए वो यूपी का होना चाहिए।
अच्छा।
अगर ऐसा कोई कॉम्बिनेशन है कि एक यूपी से एक ऑल ओवर इंडिया में या विदेश से कहीं है, तो उनकी शादी गाजियाबाद से हो जाती है, मैरिज भी हो जाता है, रजिस्ट्रेशन भी सेम डे में हो जाता है।
सेम डे। और दिल्ली में पूरे इंडिया में से कहीं से भी आ सकते हैं।
दिल्ली चूंकि देश की राजधानी है तो ऑल ओवर इंडिया से कहीं से कोई भी आएंगे तो प्लेस ऑफ मैरिज के बेसिस पहले उनकी मैरिज होगी और मैरिज के बेसिस पे रजिस्ट्रेशन हो जाएगा और सर्टिफिकेट उनको मिल जाएगा कोर्ट का।
हम्म हम्म। आएंगे। हम्म हम्म। तो प्लेस ऑफ मैरिज के बिहाफ में जैसे आप बात कर रहे हैं कि तभी महाराष्ट्र आपने लॉन्च किया Mumbai में सर्विसेज, ताकि साउथ से लोग जो दिल्ली ट्रैवल कर रहे हैं दूसरे स्टेट के, तो उन्हें ज़्यादा ट्रैवल ना करना पड़े और नियरेस्ट हो जाए।
हम्म। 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 देखिए मैं आपको बताता हूँ, हमारे देश में अभी भी जैसे जो साउथ में रहते हैं या महाराष्ट्र के लोग हैं, लैंग्वेज इश्यूज़ हैं, वो कन्वीनियंट फील करते हैं कि अगर महाराष्ट्र में ही शादी हो जाए, Mumbai में शादी हो जाए, साउथ इंडिया के हैं तो वो ट्रैवल करने में उनको बहुत कम समय लगेगा अगर वो Mumbai पहुंच जाए तो, बजाय दिल्ली के, तो इसलिए वो प्रीफर करते हैं कि वहीं पर हो जाए।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। ओके। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
इसीलिए हमने, हमारी हाई प्रायोरिटी थी कि हम Mumbai में सर्विसेज स्टार्ट करें।
हम्म हम्म।
अब सर्विसेज स्टार्ट करने का मतलब ये था कि खाली मैरिज की तो नहीं हो सकती, और भी बाकी सर्विसेज।
अच्छा।
तो
तो आपकी अपार्ट फ्रॉम मैरिजेस और कौन कौन सी सर्विसेज आपकी हैं मतलब?
अगर लिटिगेशन रिलेटेड या मैरिज रिलेटेड कोई भी काम आपको इन सिटीज़ में कराना है तो वो बहुत आराम से हो सकता है, चाहे किसी भी प्रकार के मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट में कोई फंसा हुआ हो, कोई क्रिमिनल इश्यूज हो, कोई ज़मीन जायदाद से कोई कॉन्ट्रैक्ट ब्रीच हो गया हो, सभी तरह के मैटर्स को हम इन सिटीज़ के अंदर, इन सिटीज़ का मतलब हुआ कि यहाँ पे लीला के डेडिकेटेड स्टाफ है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। तो फिर मैं एक बार फिर से अपने दर्शकों को क्लियर करना चाहता हूँ कि Lead India Lawassociates की सर्विसेज लीगल में इन तीन सिटीज़ में अवेलेबल हैं।
जी जी
वो सिर्फ शादी नहीं कराती, वो लिटिगेशन में भी है, वो क्रिमिनल में भी है।
हाँ। हम्म बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
मैं रोक लूँ, ठीक है। तो अगर आपको किसी भी प्रकार की सहायता लीला के थ्रू चाहिए हो अपने ही सिटी में, तो ये मत सोचना कि सिर्फ शादी कराते हैं, ठीक है।
हम्म एक बात मैं और ऐड कर रहा हूँ, ये जो हम वीडियो शूट कर रहे हैं ये बेसिकली हम यूट्यूब के लिए शूट कर रहे हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
यूट्यूब पे जो सब्सक्राइबर होते हैं, जो दर्शक होते हैं, वो खास किस्म के वीडियो को पसंद करते हैं।
हम्म ओके।
अगर मैं कोई क्रिमिनल का विषय उठाऊंगा, कोई क्रिमिनल टॉपिक का, तो दर्शक जो हमारे जो सब्सक्राइबर्स हैं वो पसंद नहीं करते, वो बेसिकली court marriage के वीडियोस को ज़्यादा पसंद करते हैं।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो यूट्यूब पे इसलिए इसी तरह के वीडियोस को लाना पड़ता है ज़्यादा से ज़्यादा।
ओके।
हालांकि हम दूसरे चैनल की भी प्लानिंग कर रहे हैं जिस पे हम लॉ रिलेटेड ज़्यादा बातें करेंगे, लेकिन यूट्यूब पे कोर्ट मैरिज आता है और कपल्स की रिक्वायरमेंट है, क्योंकि ये कपल ऐसे होते हैं कि इनको कहीं भी गुमराह किया जा सकता है, इनके लाइफ को जो गोल्डन डे है उनके लाइफ का, उसको बिगाड़ा जा सकता है अगर गलत गलत जगह पे चले जाएं तो।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो ये सारी परेशानियां होती हैं कपल्स के साथ में, इसलिए लीला बहुत ही डेडिकेटेड है।
नहीं सब डेडिकेटेड है, प्लस लीला इतनी सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कराती हैं, पेमेंट सारे के सारे ऑनलाइन अपडेटेड होते हैं उनके क्रेडेंशियल्स पे, ठीक है ना, उनको लाइव केस ट्रैकिंग मिलती है।
हम्म। जी। Thank you, thank you कि आप भी हमारे फैन हो गए हैं।
<laughs> हम तो फैन ही है सर, हमारा तो घर बसाया आपने, अब हम तो गुणगान गाएंगे जिंदगी भर, जब तक हमारी बीवी ठीक रहेगी तब तक लीला अच्छा।
जी। <laughs> अरे नहीं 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 नहीं, उसमें हमारा कोई रोल नहीं है, उसमें हमारा कोई रोल नहीं है।
तो सर अब क्या सीन है कि मोस्टली क्या होता है कि टीयर टू टीयर थ्री सिटी या गांव खेड़े में से लोग आके जो दिल्ली में शादी परफॉर्म कर रहे हैं, आपके कहने में प्लेस ऑफ मैरिज पे उन्होंने परफॉर्म कर ली शादी, लेकिन अगर वो वापस शादी करके वापस जाते हैं क्या तो उनको अपने डिस्ट्रिक्ट में दोबारा मैरिज रजिस्टर करानी जरूरी होती है?
हाँ हम्म जी हाँ। हम्म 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 बिल्कुल भी नहीं करना होता है ऐसा, क्योंकि क्या है कि कई बार जैसे मान लीजिए कि मैरिज दिल्ली में भी हो रहा है, गाज़ियाबाद में भी हो रहा है, Mumbai में भी हो रहा है, ऐसा हो जाता है बहुत बार कि अगर मान लीजिए कपल अपने सिटीज़ को जाते हैं तो उनको डर होता है, तो वो कहीं ना कहीं वेरीफाई कराने चले जाते हैं, या कोई माँ बाप ही सर्टिफिकेट को लेके चले जाते हैं किसी एडवोकेट के पास में।
अच्छा। हम्म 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 हम्म, अच्छा। हम्म हम्म
अब अगर आप किसी वकील साहब के पास में आप जाएंगे तो वो कुछ ना कुछ ज़रूर बताएंगे।
हम्म।
तो वो एक अफवाह फैला दिया गया है कि मैरिज आपने लोकल में आकर के भी आपको रजिस्टर्ड करवाना पड़ेगा, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई कानून नहीं है।
ऐसा कोई कानूनी कुछ भी नहीं है। अच्छा।
एक बार शादी हो गई तो वो शादी हो गई, एक बार कोर्ट में रजिस्टर्ड हो गया तो हो गया।
हम्म हम्म
ये वही बात हो गई कि किसी ने दिल्ली से टेंथ का उनका एग्ज़ाम 92% या 95% से पास किया हो, और अगर वो गलती से अपने गांव चला जाए, बिहार चला जाए, और वहाँ जा कर के वहाँ कोई समझाने लगे तुम्हें तो यहाँ के भी बोर्ड से जो है टेंथ पास करना पड़ेगा तब तुम्हारा ग्रेजुएशन में एडमिशन होगा, ऐसा नहीं है।
हम्म
एक बार आपने कोई काम कर लिया, एक बार सर्टिफिकेट मिल गया तो वैलिड होगा ऑल ओवर इंडिया में, देश का कानून एक है।
हम्म हम्म। तो सर अगर सर्टिफिकेट की बात अगर मैं करूं आपके, तो तीनों जगह से तीन अलग अलग अथॉरिटी सर्टिफिकेट इशू कर रही हैं, तो इनकी वैल्यू में क्या डिफरेंस है?
हम्म तीनों देखिए वैल्यू बिल्कुल बराबर है। मैरिज सर्टिफिकेट का जो जो फ़ायदा है वो फ़ायदा आता है किसी भी तरह से गवर्नमेंट बेनिफिट अगर आपको लेना है, जैसे स्पाउस वीज़ा लेना हो, स्पाउस बेनिफिट्स लेना हो, या फिर कुछ भी गवर्नमेंट से आपको बेनिफिट्स लेना हो, बैंक अकाउंट खुलवाना हो, सब जगह ये मान्य होता है।
हम्म हम्म
किसी को विदेश जाना हो, सब जगह, चाहे आप गाजियाबाद से सर्टिफिकेट इशू करवाओ, दिल्ली से करवाओ या फिर Mumbai से कराओ। एक एडवांटेज जरूर होता है, वो एडवांटेज ये होता है कि जब कोई विदेश जा रहा होता है, किसी एम्बेसी में जा रहा होता है, तो उसको हिंदुस्तान के सभी सिटीज़ के बारे में ज्ञान नहीं होता।
हम्म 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 हम्म
तो एम्बेसी वाले को दिल्ली से मैरिज रजिस्टर्ड हुआ है तो उसको रिलाई ज़्यादा करते हैं क्योंकि देश की राजधानी है है ना।
हम्म हम्म।
Mumbai को भी रिलाई करते हैं।
या एक कारण ये भी हो सकता है कि यहाँ एम्बेसी सारी दिल्ली में ही है।
एम्बेसीज दिल्ली में है, Mumbai में भी हैं, तो इन जगहों को जो है वो ईजिली ये कर लेते हैं।
हम्म हम्म।
लेकिन Ghaziabad जो है देश का, ये दिल्ली एनसीआर के अंदर आता है, तो इसलिए यहाँ के भी सर्टिफिकेट को कोई ऐसा नहीं है कि बोले कि भाई आ, वो पहचान नहीं रहा है सिटीज़ को, ऐसा बिल्कुल भी नहीं।
हम्म हम्म। तो तीनों जगह में से बेस्ट सर्विस लीला की कहाँ पे अवेल कर सकता है कोई भी आपका क्लाइंट?
मैं बताता हूँ, यदि आप Mumbai आएंगे तो लीला के बेस्ट सर्विसेज मिलेंगी, यदि आप दिल्ली आएंगे तो लीला के बहुत ही बेस्ट सर्विसेज मिलेंगी, और अगर आप Ghaziabad आएंगे तो लीला के आउटस्टैंडिंग सर्विसेज मिलेगी।
हम्म हम्म। अच्छा। <laughs>
तो मेरे कहने का मतलब ये किसी भी जगह आ जाएं, लीला के सर्विसेज एक ही पैटर्न है, एक ही चीज़ है, सब जगह हंड्रेड परसेंट आपको बेस्ट सर्विसेज मिलेंगी।
ये तो बड़ा ही डिप्लोमेटिक आंसर दिया।
नहीं,
आप कहाँ अवेलेबल रहेंगे शादी के दौरान?
मैं आपको बताता हूँ, मैं वहाँ अवेलेबल रहूँगा जहाँ कपल को प्रॉब्लम होगा, चाहे वो दिल्ली हो, चाहे वो Mumbai हो या Ghaziabad हो।
हाँ। हाँ। अच्छा। हाँ। ओके।
हमारा एक हेल्पलाइन नंबर है, हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है, ठीक है।
हम्म हम्म।
शादी हो गई या शादी हो रही है, हमारी टीम उनसे कंटिन्यू शादी से पहले लग जाती है, बातचीत होती रहती है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
कहीं पर भी अगर कपल को इश्यूज फेस करना पड़ गया तो वहाँ पे मैं खुद रहूँगा।
हम्म। नहीं, मोस्टली मैं यूट्यूब कमेंट्स में देखे हैं आपके कितने सारे कमेंट्स आए हैं कि कॉल नहीं मिलती, कस्टमर केयर पे काफ़ी वेटिंग आती है, तो फिर कैसे?
जी, मैं एग्री नहीं करता, मैं एग्री नहीं करता इस बात से। मैं बताता हूँ क्यों।
हाँ।
क्योंकि मैं बहुत दावे के साथ एक बात कह सकता हूँ कि हमारा जो कॉल लेने का सिस्टम है, अगर एक टाइम पे हंड्रेड लोग कॉल कर रहे होंगे एक ही टाइम पे, तो भी इतने कॉल अटेंड किए जा सकते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। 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 हम्म हम्म। ओके।
हमने ऐसा सिस्टम डेवलप किया, आईवीआर सिस्टम है।
हम्म हम्म।
अगर आपने कॉल किसी तरीके से मिस हो गया, आपको होल्ड करना पड़ गया, तो इधर से कॉल बैक जाएगा।
हम्म। अच्छा।
लेकिन हाँ, एक चीज़ और है, हम ज़्यादा चेज नहीं करते कि फ़ोन कर रहे हैं, पता कर रहे हैं, पूछ रहे हैं, ऐसा हम कुछ नहीं करते।
अच्छा।
उसके पीछे वजह ये है कि कपल का हमारे ऊपर ट्रस्ट है और हम उन पे ट्रस्ट करते हैं।
हम्म हम्म। ओके।
तो वो एक बार उन्होंने इंक्वायरी कर ली, जब उनको शादी करनी होगी, बुकिंग करानी होगी, वापस कॉल करेंगे।
हम्म हम्म।
जस्ट फॉर उनके कन्वीनियंस के लिए कभी कभार कॉल करके पूछ लिया तो पूछ लिया, अदरवाइज बहुत ज़्यादा हम आ, कोई ऐसा नहीं करते। हम्म हम्म ठीक, हम्म हम्म
भारत एक, संविधान एक, अट्ठाईस स्टेट, आठ यूनियन टेरिटरीज, तो लोकल क्यों नहीं कर सकते वो लोग शादी अपने यहाँ?
मतलब जहाँ रहते हैं वहाँ पे देखिए अलग अलग समस्याएं हैं।
एग्जैक्टली। हम्म।
मान लीजिए कि कोई व्यक्ति किसी खास ज़िले में रहता है, ठीक है, अगर वो अपने ज़िले में शादी करेगा तो वहाँ का कानून, वहाँ की पुलिस जान पहचान की होगी, वहाँ का सिस्टम उनके जान पहचान का होगा, यानी पेरेंट्स के जान पहचान का होगा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
अगर शादी करेंगे, एड्रेस आपको देना ही पड़ेगा, कोई जान पहचान का निकल गया तुरंत घर पे फ़ोन कर देंगे।
हम्म। अच्छा।
दूसरा सिचुएशन, घर पे फ़ोन अगर ना भी करें तो शादी हो जाएगी तो 50 लोग उठ के चले आएंगे उस व्यक्ति के पास में जिसने शादी कराई होगी और उसको धमका करके किसी तरीके से शादी को जो है रद्द करवाने की कोशिश करेंगे।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म,
तो इसलिए खतरा ज़्यादा है लोकल में करने में।
अच्छा।
लेकिन अगर आप राजस्थान के रहने वाले हो, अगर आप पंजाब के कहीं और के रहने वाले हो, दिल्ली में आके शादी कर दो, किसी की नहीं चलेगी यहाँ पे, गाजियाबाद में नहीं चलेगी, Mumbai में नहीं चलेगी।
सर अगर शादी से पहले यहाँ पे पुलिस पकड़ ले तो कैसे हेल्प कर सकते हो आप?
हम हैं यहाँ, हम लोग हैं यहाँ पे, पुलिस पकड़ेगी क्यों? और अगर पकड़ लिया पुलिस ने तो लीला की पूरी टीम है, उनको हेल्प करेगी।
हम्म हम्म। जहाँ जहाँ मतलब दिल्ली, Mumbai, Ghaziabad में तीनों जगह।
हम बिल्कुल बिल्कुल वहाँ पे उनको आप समझो लीला की टीम है वहाँ पे, हाँ, तो कोई इशू नहीं है।
अच्छा। तो अगर कपल आ रहा है शादी परफॉर्म करने इन तीन लोकेशंस में कहीं और कहीं पे पुलिस की वारदात हो रही है तो लीला हेल्प करेगी।
अगर पुलिस किसी तरीके से प्रताड़ित आपको कर रही है तो हम अवश्य मदद करेंगे।
हम्म हम्म। आ, तो आज की वीडियो की एक खास बात है कि आज हमारे स्टूडियो में कुछ दर्शक भी आए हुए हैं, ठीक है ना?
हम्म, हम्म।
तो वो आपसे लाइवली सवाल पूछेंगे, ठीक है ना?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो पंकज जी आप अपना सवाल पूछिए।
Hello Vipul sir, hello Subhash sir.
Hello hello.
Sir मेरा क्वेश्चन ये है कि मैं जैसे दिल्ली का रहने वाला हूँ और जो मेरी गर्लफ्रेंड है वो चेन्नई की है और मैं अभी चेन्नई जा रहा हूँ, तो मुझे शादी कहाँ से करनी चाहिए?
Hello hello. हम्म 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 ठीक है।
मैं इस चीज़ को लेके कंफ्यूज हूँ क्योंकि मेरे आधार कार्ड दिल्ली का ही है।
अब जब जा रहे हो चेन्नई तो चेन्नई में ही कर लेना, है ना। लेकिन अगर आप उसको दिल्ली में, चेन्नई में जो शादी है वो चेन्नई में थर्टी डेज का प्रोसेस है, वहाँ पे एक दिन में नहीं हो,
नहीं, लेकिन सर मुझे आपके पास से करनी है ना।
तो आप वापस आ जाइए, घूम के आ जाइए, अपनी गर्लफ्रेंड को साथ में लेकर के आइए, दिल्ली में आपकी शादी करा देंगे। दिल्ली में बेहतर होगा क्योंकि दिल्ली में आपको पहले दिन मैरिज और सेकेंड डे में आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा।
Thank thank you sir.
लेकिन एक क्वेश्चन इनके इनके धन्यवाद आपके क्वेश्चन के लिए। एक क्वेश्चन इन्हीं के क्वेश्चन में से मेरे को याद आ रहा है कि सर तीन स्टेट के बाद, ये तीन स्टेट के बाद और कहाँ कहाँ आप अपने सर्विसेज शुरू करने के लिए सोच रहे हो,
अभी हम प्लान कर रहे हैं, प्लान कर रहे हैं, हो सकता है बेंगलोर में करें, चंडीगढ़ में करें, आने वाले दिनों में बताएंगे।
और आप क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रख के आप सिटी सेलेक्ट करते हो कि यहाँ पे शुरू करना चाहिए?
साउथ इंडिया में अभी साउथ इंडिया सेंट्रिक नहीं है तो हो सकता है हम वहाँ पे करें, बेंगलोर में हो सकता है हम चंडीगढ़ में करें, आने वाले दिनों में हम करेंगे कहीं सर्विसेज शुरू।
हम्म हम्म ओके ओके। तो आलोक जी का एक क्वेश्चन है। Alok ji.
Hello Vipul sir, hello Subhash sir.
Hello hello.
Hello, हाँ जी,
Sir मेरा ये क्वेश्चन है कि कोर्ट मैरिज के अंदर कास्ट वगैरह का भी कुछ इश्यूज पड़ता है क्या, जैसे S C, O B C, general वगैरह ये सब चीज़?
बहुत बहुत बढ़िया सवाल पूछा इन्होंने। ये बहुत सारे दर्शकों का ये सवाल होता है कि कास्ट का कोई इश्यूज़ तो नहीं है। तो मैं आपको बता दूं कि कास्ट को लेकर के कोई इश्यूज़ नहीं है। अगर आप किसी भी कास्ट के लड़की को प्यार करते हैं और आप किसी भी कास्ट से हैं, अगर रिलीजन सेम है तो आपकी शादी बड़े आराम से हिंदू मैरिज एक्ट में हो जाएगी अगर आप हिंदू हैं तो। और यदि आप मुस्लिम हैं, इंटर रिलीजन है, तो उसमें भी शादी हो जाएंगी, लेकिन हिंदू मुस्लिम या इंटर रिलीजन में थोड़ी अभी समस्याएं चल रही हैं, बाद में हो जाएगी। मैं यही बोलूँगा आलोक जी कि आपकी शादी अच्छे से हो जाएगी, कास्ट कोई बैरियर नहीं है, बल्कि अगर जनरल और एस सी एस टी में शादी हो तो सरकार तो पारितोषिक भी देती है। इसके लिए एक अलग से वीडियो है, आप ज़रूर उसको देखिएगा।
Thank you sir.
Hello Vipul sir. Hello Subhash sir.
Hello hello, क्या नाम है आपका, कहाँ से आए हैं आप?
सर आलम नाम है सर, दिल्ली से।
दिल्ली से हैं। अच्छा अच्छा, क्या सवाल है आपका?
सर मेरा सवाल ये है इसमें कि आप जैसे ऊंच ऊंची जाति और नीची जाति की भी इसमें लेके कुछ आ, बात बात होती है, कई सारी चीज़ें देखी है मैंने कि आ, मार ही देते हैं लड़कियों को। तो सर इसमें थोड़ा ये है कि अब मुझे बता सकते हैं इसमें क्या प्रोसेसर है आगे के लिए, जैसे अगर मैं करता हूँ।
तो ये जो सवाल आलम जी ने पूछा है ये बिल्कुल ऑनर किलिंग से रिलेटेड है।
हम्म हम्म
शादी से पहले, court marriage से पहले, जब पेरेंट, जब आ, लड़के या लड़कियां घर में बताती हैं कि मुझे किसी से शादी करनी है, दूसरे जाति दूसरे धर्म का है, तो पेरेंट्स का पूरा ये कोशिश होता है कि वो डरा के, धमका के, इमोशनली ब्लैकमेल करके कैसे भी आपको शादी करने से रोक दें।
हम्म
आपके फ़ोन छीने जा सकते हैं, आपकी पढ़ाई बंद करा दी जाए, कुछ भी करके कोशिश किया जाता है कि ये पीछे हट जाएं और शादी ना करें। लेकिन शादी कर लेने के बाद से अगर एक बार को जब कपल कोर्ट का सर्टिफिकेट दिखाते हैं तो पेरेंट्स को ये समझ आता है कि भाई शादी नहीं टूट सकती, और उसके बाद से वो ज़्यादा से ज़्यादा यही कर सकते हैं कि आपको छोड़ दें, बोले कि भाई आप हमसे मतलब ना रखो, आप अपने हाल पे जियो। कुछ आज भी जाहिल किस्म के लोग हैं, कुछ एक आध मेरे करियर में अभी तक तो नहीं मिला कोई ऐसा मुझे, लेकिन टीवी पे सुनने को मिलता है कि कुछ जाहिल अभी भी हैं जो जान लेने का काम करते हैं।
हम्म हम्म।
मैं समझता हूं कि ऐसे लोगों को ऐसे लोगों को लेसन सिखाने का काम जो कर रहे हैं वो आज के यूथ कर रहे हैं, क्योंकि वो इससे भयभीत नहीं हो रहे हैं, डर नहीं रहे हैं, और अगर वो कैपेबल हैं, सोचते हैं उनको शादी करना है तो शादी कर भी रहे हैं। ये बहुत सराहनीय बात है। तो मैं आलम जी को भी कहूँगा कि आप डरिए मत इस चीज़ से।
लेकिन हम्म हम्म
हाँ, क्या कहें?
तो मेरा ये कहना था कि कपल को, मतलब आपके कहने का जो तात्पर्य है कि कपल को शादी से पहले ध्यान रखना चाहिए, मतलब कोई भी हड़बड़ी ना दिखाएं, प्रोसेस फॉलो करें और आराम से मैरिज परफॉर्म करने के बाद सारे कॉन्सिक्वेंसेस को फेस करें।
बिल्कुल बिल्कुल
तो यही है।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ
चलिए सर, अब आते हैं हम क्वेश्चन आंसर राउंड में। जैसे कि हमने प्रॉमिस किया था अपने ऑडियंस को कि आप हमें कमेंट सेक्शन में जो भी क्वेश्चन भेजेंगे मैं आपके बिहाफ पे सुभाष सर से पूछूंगा।
बिल्कुल। हम्म
एक चीज़ मैं क्लियर करना चाहता हूँ, कमेंट सेक्शन में इंटर रिलीजन को लेके बहुत सारे मैसेजेस थे, जो कि सुभाष सर लास्ट वीडियो में भी बता चुके थे कि एक स्पेशल हम वीडियो बनाएंगे इंटर रिलीजन को लेके, उसमें हम आपके सारे पॉइंट्स कवर कर देंगे।
जी जी हम्म हम्म
लेकिन अभी के लिए सर जो क्वेश्चंस हैं हमारे पास, मैं एक एक करके आपसे पूछता हूँ, ठीक है सर?
हम्म हम्म हाँ जी। हम्म
मिथुन कुमार, मिथुन कुमार पूछते हैं, सर ओनली आधार कार्ड और मार्कशीट से नहीं चलेगा?
हम्म ओनली आधार कार्ड और मार्कशीट से शादी हो पाएगी या नहीं हो पाएगी?
और मार्कशीट
बिल्कुल हो जाएगी मिथुन जी, कोई इशू नहीं है।
बिल्कुल हो जाएगी, तो अपनी बुकिंग करा सकते हैं।
हाँ, करा सकते हैं हम।
तो मिथुन जी अपनी बुकिंग जल्दी कराइए हमारे हेल्पलाइन नंबर double eight double zero triple four triple five पे कॉल करके, ठीक है।
हम्म।
अब सर मेरी अधूरी <laughs> कहानियाँ है किसी का नाम, वो पूछते हैं मेरे पास केवल आधार सर अब सर मैं जिन्होंने क्वेश्चन पूछा है मैं उनका नाम भी आपके आगे नहीं ले सकता, तो अपना नाम अगर नहीं है तो नीचे रिगार्ड्स करके आप लिख दिया लिख दीजिए करें।
हाँ भाई आप इतना हंसते क्यों हैं ऐसे ना? हाँ हाँ हाँ
अब मेरी अधूरी कहानियाँ करके एक इंसान है, वो पूछते हैं कि मेरे पास केवल आधार कार्ड, हाई स्कूल की मार्कशीट है और मेरे पास गवाह नहीं है, तो क्या करना चाहिए?
हाँ हम्म। आप इसके लिए हेल्पलाइन नंबर पे बात करें और ये ज़रूर सही बोला है इन्होंने कि जब कभी भी आप सवाल पूछें तो अपना नाम नीचे डाल दें, इससे बहुत आ, आ, रहा मतलब हमें कम्युनिकेट करने में इजी रहेगा और हेल्पलाइन नंबर पे बात करेंगे तो ज़रूर सोल्यूशन मिलेगा इसका।
हम्म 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 ओके।
हम्म।
गोपाल सिंह पूछते हैं अगर विटनेस ना हो तो आप अरेंज करवा देंगे?
देखिए विटनेस को लेकर के, विटनेस में ये नहीं है कि कोई फैमिली से ही हो, कोई फ्रेंड भी हो सकता है, कोई नोन भी हो सकता है। तो कोर्ट में जब आप आएंगे तो किस आप कोर्ट में जो है बात करके और अरेंज हो जाते हैं, तो आप जब आप आएंगे तो उस समय हम आपको गाइड करेंगे।
ओके। देव सागर पूछते हैं सर हम शादी करना चाहते हैं बट हमारे पास गवाह नहीं है और हम काफ़ी दूर भी रहते हैं, तो क्या शादी हो सकती है हमारी बिना गवाह के?
गवाहों के बारे में मैंने बता दिया, तो देव जी को भी बोलिए कि जो आप एक बार देख लें रिवाइंड करके।
अच्छा अच्छा।
हम्म हम्म
यामी साकेत जी, यामी साकेत जी पूछते हैं सर मेरे पास आधार कार्ड, पैन कार्ड और बर्थ सर्टिफिकेट है, तो मैरिज हो जाएगी?
बिल्कुल हो जाएगी, हंड्रेड परसेंट कंप्लीट है डॉक्यूमेंट।
बिल्कुल हो जाएगी। हम्म। लेटेस्ट सॉन्ग, लेटेस्ट सॉन्ग किन्होंने अपनी प्रोफाइल का नाम रखा होगा, वो पूछते हैं सर हम एक ही गांव से हैं तो क्या शादी कर सकते हैं?
हम्म ठीक है। हम्म
रिप्लाई ज़रूर करिएगा।
बिल्कुल कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। आप अपना नाम भी बताइएगा अगली बार जब आप कमेंट करिएगा तो।
हम्म हम्म।
और एक गांव से होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप शादी कर सकते हैं।
अच्छा। महक पूछती हैं लीला का ऑफिस कहाँ है और बुकिंग के चार्जेस कितने हैं?
हम्म। आ, लीला का ऑफिस हेड ऑफिस दिल्ली में है, बाकी सब ब्रांचेस तो कई जगह पे हैं।
हम्म हम्म हम्म।
आप अगर बुकिंग कराना चाहते हैं तो वन थाउजेंड बुकिंग अमाउंट लगता है और आप बुकिंग करा सकते हो। आपको बुकिंग कराने के लिए double eight double zero triple four triple five पे मंडे टू ऑनवर्ड सेवन डेज आप कॉल कर सकते हो। और कॉल करने का जो समय है वो सुबह नौ बजे से लेकर शाम को आठ बजे तक है।
लेकिन बुकिंग कराने से पहले पहले आप अपने डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करा लेना ताकि बाद में जाके आपको कोई इशू ना आए मैरिज परफॉर्म करते हुए।
बिल्कुल। हम्म।
सर रवि राज पूछते हैं सर क्या 18 साल के लड़के लड़की शादी कर सकते हैं?
अट्ठारह साल नहीं, नहीं कर सकते, लड़के का एज ट्वेंटी वन ईयर्स होना चाहिए कंप्लीट।
हम्म। अच्छा।
हम्म।
दामाद केजा जी पूछते हैं सर मैं राजस्थान से हूँ तो मेरी फ़ीस कितनी होगी?
फीस के लिए मैंने बताया है कि अगर वो केवल राजस्थान के रहने वाले, दोनों लोग राजस्थान, तो उनकी शादी दिल्ली की से होगी और दिल्ली की फीस लगेगी।
ओके।
हम्म।
एम डी स्पार्क 123 पूछते हैं, सर मैं 21 साल का हो गया हूँ मगर मैं 21 साल का दिखता नहीं हूँ, बल्कि 19 साल का दिखता हूँ, तो क्या court marriage होएगी?
हम्म। ऐसा है, जो डॉक्यूमेंट्स है उससे डिसाइड होता है कि आपकी एज क्या है, है ना।
हम्म। अच्छा।
तो दिखने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, इसको लेकर टेंशन ना लें।
अच्छा तो सर अगला क्वेश्चन है सूरज कुमार का, जो पूछते हैं सर अगर कपल में से एक के पास वोटर आईडी कार्ड नहीं है और एक के पास पैन कार्ड है, बाकी सारे डॉक्यूमेंट अवेलेबल हैं, तो कोई प्रॉब्लम आ सकती है?
एक के पास,
वोटर आईडी कार्ड नहीं है, एक मिनट, एक के पास वोटर आईडी कार्ड है और एक के पास पैन कार्ड है, बाकी सारे डॉक्यूमेंट अवेलेबल हैं, तो बिल्कुल हो जाएगी ना?
ठीक है, हाँ हाँ बिल्कुल, कोई दिक्कत नहीं, हो सकता है। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी,
ईडीवी पूछते हैं सभी डॉक्यूमेंट के ओरिजिनल पेरेंट्स ने जमा कर लिए हैं, लेकिन सभी डॉक्यूमेंट्स कलर स्कैन कॉपी है, इस सिचुएशन में क्या आप शादी करवा सकते हैं?
बिल्कुल हो जाएगी, कोई दिक्कत, हाँ
हो जाएगी? ओके सर। ऑफिशियल अभी मुरादाबादी पूछते हैं सर गाजियाबाद में आपका ऑफिस कहाँ पर है?
वो कोर्ट में है, जब बुकिंग करा लेंगे तो उनको बताया जाएगा।
अच्छा, उसके बाद एड्रेस मिल जाएगा।
हम्म,
चलिए सर आज के लिए तो इतने क्वेश्चंस काफ़ी हैं, लेकिन आज की वीडियो के रिलेटेड आपके मन में जितने भी क्वेश्चन हो वो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के भेज सकते हैं या हमें मेल कर सकते हैं care at the rate the Leela dot in पर।
हाँ हाँ
आपके सारे क्वेश्चन मैं आपके बिहाफ पे सुभाष सर से पूछूंगा, जैसे मैंने अभी पूछे हैं लास्ट वीडियो के। इवन लास्ट वीडियो रिलेटेड भी आपके कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे भेजिएगा ज़रूर, मैं तुरंत पूछ लूँगा। ठीक है सर, और बहुत बहुत धन्यवाद सर हमारे वीडियोस।
जी, थैंक यू. अगला वीडियो किस टॉपिक पे आने वाला है?
मैं ये भी बात बताना चाहता हूँ, जो हमारा अगला वीडियो आ रहा है वो हमारे आ रहा है आमची मुंबई के लिए, ठीक है ना।
जी, हम्म।
मुंबई में शादी का full process, Hindu marriage act, Muslim marriage act, Christian marriage act, सारी चीज़ें हम बैठ के डिस्कस करेंगे और मैं पूछूंगा इनसे तीखे सवाल।
हम्म। हम्म,
ठीक है sir, thank you sir, thank you.
चलिए, thank you, thank you so much, thank you.